monkeypox एक ऐसा रोग है जो किसी संक्रमित जानवर से मनुष्यों में आया है। यह जानवर कौन सा है अभी इस बारे में कुछ भी स्पष्ट रूप से पता नहीं है, लेकिन हेल्थ एक्सपर्ट्स को आशंका है कि ये जानवर बंदर या चमगादड़ में से कोई एक हो सकता है। जैसा कि इस रोग के नाम से ही साफ है कि यह रोग बंदरों से संबंधित है और सबसे पहले यह बंदरों में देखा गया, इसलिए इसका नाम monkeypox रखा गया। इस रोग के काफी सारे लक्षण और देखने में यह चिकन पॉक्स से काफी अधिक मिलता जुलता है। अभी तक इस रोग के इलाज के लिए अलग से कोई दवाई नहीं बनी है, इसलिए इसका उपचार भी चिकन पॉक्स की दवाओं से ही किया जा रहा है, जिसके बेहतर रिजल्ट्स भी देखने को मिल रहे हैं। चिकन पॉक्स को आम बोलचाल की भाषा में छोटी माता भी कहते हैं। जिस तरह चिकन पॉक्स में शरीर पर छाले हो जाते हैं, इसी तरह monkeypox के दौरान भी शरीर पर छाले हो जाते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि monkeypox उसी फैमिली के वायरस की वजह होता है जिससे चिकन पॉक्स होता है। इस वायरस का नाम है ऑर्थोपॉक्स। monkeypox के लक्षणों के बारे में आपको एक बार फिर से याद दिला देते हैं। monkeypox वायरस का संक्रमण होने पर व्यक्ति को ठंड बहुत तेज लगती है, बुखार हो जाता है, सिर में दर्द रहता है, मसल्स में तेज दर्द होता है, मसल्स में ऐंठन की समस्या हो सकती है, थकान और कमजोरी बहुत अधिक होती है। चिकन पॉक्स से अलग monkeypox का जो लक्षण है वो है इस संक्रमण लिम्फ नोड्स में सूजन आना। लिम्फ नोड्स शरीर में स्थित वो जरूरी गांठ या सॉफ्ट टिश्यू से बनी हुई बॉलर्स होती हैं, जिनसे होकर लिम्फ पास होता है। monkeypox के छाले कितने दिन में ठीक होते हैं? monkeypox के दौरान शरीर पर जो छाले हो जाते हैं उनके ठीक होने का समय हर व्यक्ति की लय अलग अलग हो सकता है। आमतौर पर ये बम्प्स दो से चार सप्ताह के अंदर ठीक हो जाते हैं। संक्रमण के दौरान शरीर पर निकलने वाले ये छाले खुजली और दर्द के साथ शुरुआत कर सकते हैं और जब तक ये पूरी तरह ठीक होते हैं तब तक कई चरणों से गुजरते हैं, जैसे इनके आकार में वृद्धि होना, पस पड़ना, पस का रिसाव होना, इन छालों का फूट जाना और बाद में सिकुड़ते हुए सूख जाना। कुछ लोगों में ये छाले बम्स बड़े होकर फफले ब्लिस्टर्स में भी बदल जाते हैं। इनमें मवाद भर जाता है और फिर ये धीरे धीरे फूटते जाते हैं और ठीक होते जाते हैं। इस पूरी प्रक्रिया में दो से चार सप्ताह का समय लगता है। यानी कुछ लोगों में ये दाने पंद्रह दिन में ठीक हो सकते हैं तो किसी को ठीक होने में एक महीने का समय लग सकता है।